अंतागर के परवेश खान उर्फ राजा को हम आदमी पाथी का जिलाद डक्ष बनाया किया अज जिलाद डक्ष बनने की बाद पुर्थम नगर आगमन पर परवेश खान का पाथी कारिकरताओं सही तरने लोगों ने जो शीला स्वागत किया ग्राम पूर्दाओं से पाथी कारिकरताओं ने मोटर साइकल रैली निकारी और अंतागर तक काफिला बना कर पहुँचे इस रैली में आये हुए थी बतातें कि परवेश खान एक सामाजी कारिकरता के रूप में पूरे श्वेत्र में अपनी अलग पहचान रखते ही निश्य थी परवेश खान को पाथी का जिला दिक्ष बनाए जाने से आमाद् prochain पाथी को मजबूती मिलेगे परवेश खान ने पाथी दोरहा उन्हें यह जिमिदारी देने को لेकर कहा कि उन से जितना बेहतर होगा वो पार्टी के संगटन को मजभूती प्रदान करने के लिए हर समों कोशिश करेंगे उन्होंने वर्दमान की भुपेश सरकार पर हमला करते हुए कहा कि भुपेश सरकार गरीब किसानों के नम पर सत्ता पर आई इन युवाव का कहना की गिसालों से दो ही पार्टी सत्ता चला रही है और आम जन्ताओं वहीं की वहीं है। आम लोगों को ना बहतर सक्षा मिल रही है ना ही नौकरी। इसलिए इस उमीद में कई आम आद्मी जैसने दिल्ली में सरकार चला रही है। वैसे ही 36 गर में बदला लाकर सब का भाउश्य बेहतर किया जाएगा परटी दोनों से लोग तरस्त है एक नया विकल्ब चाहते हैं आद्मी पार्टी की सरकार दिली में बेहतर काम करके हम दिये हैं 56 गड़ के लोग भियाद चाहिए है कि दिल्ली की तरज openings ब err flaws में लाभ्या ना चाहते हैं इसलिए उसाज अबस्त है पूरे प्रदेश में उसाज अपर दस्त है निश्वात रूप से आने मंढ़न स्वह स्वुनॉवorth में हम 90 सीट में मजबूती से लड़ेंगे और फिद्वाल में चनल wolves लोगों का इवी काना है कि अभी भाजपा विपक्ष में है कि इन विपक्ष की एक विपक्षिय पीड़ को नहीं है मिष्क्री कि बठी हुई है ख़र लोगों के रमन नी करते हैं ja उपेस बगेल जी और रमन सिंग जी बाहर में कुछ और बोलते हैं कि अंदर सिंग की सेटिंग है भारतिय इंतर पार्टे और कांग्रेस पूरे देश भर में हम देखें सभी राजियों में आज जन तक विश्वास नहीं होता कि आज कांग्रेस में विधायक बनाके हम भेज है कब भारतिय इंतर पार्टे में चला जाए कोई ठीकार नहीं है सिलगेर मामले की समन्द में आपको क्या कहना है चत्यजगर में आदिवासियों के साथ लगता रत्यचार हो रहा है सिलगेर में वही कॉंग्रेस पार्टे की सरकार जिसकी पुलिस की गोली से तीन आदिवा मौज़ा देती है आदिवासि परिवार के लोग 10,000 रुपे मौज़ा नहीं लिए बलकि जो वास्तिविक मौज़ा उनको देनी चाहिए सरकार को देनी चाहिए आज तक नहीं दिये वही सरकार जो खीरी में जाके 50-50 लाख रुपे दे रही है आदिवासियों की कीमत नहीं परविज भाई आपको जीला देच बनने की अने को शुब कमना है और हम उमीद करते हैं आने वाले चुनाओं में आप अपनी पार्टी को पहुत ज्यादा ठीकेट दिला सकें धन्यवाद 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 पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद और मेरे सबी साथी ल सवाल पूछा है तो हम हर बूत इस तर तक एक टीम बना रहे हैं बूत के अलावा भी हम जितने भी गाउँ हैं बूत के अंदर में जितने गाउँ हैं हम वहाँ तक एक एक टीम बना रहे हैं बूत की टीम प्लस गाउँ की टीम और वो टीम आगे चलके हमारे विदान सभा क के विए एक मजबूती के साथ में काम करेगी हम आने वाले समय में कारिकरता हूं कि फोच खड़ी करना चाहते हैं लोग भाजपा और कांग्रेस से परिशान हो गया हैं लोग एक नया विकल्प तलास रहे हैं और आम आदमी पार्टी अब इन भाजपा और कांग्रेस के अब कुन्डू की रिपा